हेलो एवरिवन तो आज हम लोग जा रहे हैं अपने प्रिवियस स्कूल जो की है डॉन वास को हाई स्कूल बहुत दिनों के बाद हम लोग वहाँ पे जा रहे हैं और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्यूंकि मैं वहाँ पे जाके व्लॉग बनाने वाली हूँ तो लेट्स ग के बच्चे पढ़ते हैं इस प्लॉक में देख सकते हैं कितना ब्यूटुफुली इसको डिजाइन किया गया है और यह है बहुत सारे रास्ते हैं जाने के लिए मतब तीन चाह सीड़ी है इदर से यह हमारा टैनिस प्लेग्राउंड जहां पर टैनिस के लावा भी बहुत सा से निटसे कवर्ड है और यहाँ पे बहुत अच्छा व्यूवट है यहाँ पे फोटोग्राफी बहुत अच्छी होती है देखिए बच्चों से यहाँ पे प्लान nation भी करवाया जाता है बच्चे बहुत अट pissed करते information में और यहाँ पे जो एडिया है चोटा से यहाँ पी cricket क special training दी जाती है जो बच्चे मतलब cricket खेलते हैं वो इसके लिए यह हमारा play class यानि कि यहां पे nursery के बच्चे पढ़ते हैं और यह block 2 है जहां 9 से 12 के बच्चे पढ़ते हैं और यह हमारा पहले staff room था लेकिन अब इसको बना दिया गया है sport room I think तो बहुत अच्चा है यह और फिर यह हमारा रास्ता है जाने का यह जो डो divergence आपको दीख रहे हैं अगर आप right की तरफ जाएंगे तो play class में जाएंगे left की तरफ जाएंगे तो secondary class में तो यह तो play class का था और यह है हमारा secondary class का जो कि 9 से 12th standard टक के बच्चों का है अब यह है administrative office यहां पे admission की सारे procedures होते हैं जितने भी new admissions होते हैं यहीं पे होते हैं इस table में medicine रखी जाती है बच्चों को कभी तबेत खराब हो गए यहां पे waiting area बनाया गया है जहां पर parents wait कर सकते हैं अगर वो बच्चे को लेने आते हैं तो या फिर new admission कराने आते हैं तो यह बहुत अच्छा है यहां पे और यहां पे जो है wifi भी बहुत है यह हमारा IT department जहां पे बच्चों का जो भी admission में या फिर registration के टाइम पे जो भी गड़वड़ी हो जाती है या फिर attendance वगएरा तो इस room में वो सारी चीज़े होती है IT department वाले handle करते हैं तो बहुत अच्छे से लोग अपना काम कर रहे हैं आप देखी सकते हैं बढ़ते हैं हमारे principal office के तरफ तो थोड़ा सा डर लग रहा है बट principal office में sir अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे हैं और sir ने हमें notice नहीं किया है तो देखे यह principal office कितना अच्छा है vice principal office दीपक sir जो कि प्रसनली हम लोग जानते हैं तो यह पे अपना काम कर रहे हैं अब आते हैं एक्जामिनेशन डिपार्टमेंट में तो यहां पे अविनाश्य होती sir है जो की examination department को handle करते हैं देखे कितने सारे यहां पे copies रखी हुई हैं और यह sir के PA हैं जो की sir को help करते हैं काम करने में और अब हम लोग आते हैं record room जहां पे सारे pass out students के record रखे जाते हैं तो आप यह देख सकते हैं air wise कितने सारे records हैं यह हमारा favorite corner bio lab तो bio lab में देखे यह दिपक sir है दूसरी दिपक sir वो नहीं तो यहां पे कितने सारे रखे गए हैं heart है हमारा फिर eye है फिर different different systems है like excretory reproductive बहुत सारी चीज़े हैं यह हमारे spotting के लिए 12th class के बच्चों के लिए spotting का समान यह skeleton और देखे कितने सारे microscope है देखने के लिए तो किसी भी बच्चे को दिकत नहीं होती है बरते हमारे chemistry lab की तरफ तो chemistry lab भी काफ़े अच्छे से organize है बहुत सारे chemicals भी यहां पे पड़े है और देखे हम लोग ने यहां पर साबून भी बनाया था soap making तो I hope कि वो यहां पर होने चाहिए और यह बच्चे ने titration करके छोड़ दिया है यह हमारा नया खुला है जो की inventory room है जहां पर बच्चे नए नए चुज़े के discovery करते हैं तो यहीं पर उनको रखा जाता है discoveries को तो नया है पहले नहीं था देखे कितने अच्छे से यह भी organize हुआ है अब बढ़ते हैं computer lab की तरफ तो बच्चे हर एक computer पर एक ही बच्चा है कोई भी gathering नहीं होती है बहुत peacefully क्योंकि बच्चे जादा है तो roll number wise दो classes में हो जाता है और यह हमारी library जो कि मुझे personally बहुत पसंद ह इसका जो look है वो इस बार change कर दिया गया है पहले seat होती थी जिस पर नहीं होता है कि एक पर दो बच्चे बैठेंगे अब इसका look कुछ इस तरह से है तो मुझे बहुत personally मुझे यह बहुत पसंद आया और यहाँ पे books है उसके अगले साड़ा बैठ सकते तो books हर किसम की होती ह यह है physics lab देखकर ही पता चल गया prism वगएरा यहाँ पे book भी रखी हुए है ताक आप लोग को परेशानी ना हो बहुत सारे यह सारी चीजें है physics lab से तो मैं तो physics lab से उतनी अटाच नहीं थी बट फिर भी physics lab अच्छा है यह रहा है staff room जो कि लग रहा है कि इसमें कोई changes नहीं है क्योंकि staff room बही पुराना look को अपना represent कर रहा है अभी कोई भी teacher के लग रहा है कोई खाली period नहीं इसलिए कोई teacher यहाँ पे नहीं है thankfully यह backboard और यह canteen area